हेलो फ्रेंज स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चनल में सेवन अमेजिंग से आइडियाज लाई हूँ जो आपको बहुत पसंद आएंगे तो प्लीज वीडियो को इसकेप मत करिएगा मैंने यहाँ पर देखिए नेट का कपड़ा लिया है आपको इभी फैंसी फैब्रिक ले सकते हैं यहाँ पर हम बना रहे हैं एक फ्लावर बहुत ही स्पूप सुरता और बहुत ही सिंपल दरीका 3.5 इंच की विर्थ का मैंने यहाँ पर स्ट्रिप कट कर लिया है यह जितना लंबा होगा यह उतना अच्छा बनेगा पर मेरे पास जितना फैब्रिक है मैं उसके हिसाब से आपको बता रहे हूँ तो मैंने इसको ऐसे double fold कर लिया है और double fold करने के बाद हमें यहां किनारे पे हलका सा round shape देना है इसी round shape पे machine को चलाना है हमें तो देखिए इस तरीके से हम सिलते जाएंगे सको और यहां पे हमें सिर्फ सीधी सिलाई लगानी है पूरी पट्टी को सिलते हुए जब last में आएंगे तो यहां पी round shape दे लेंगे जैसे पहले दिया था देखिए मैंने round shape कर दिया इस जगे और इस पे भी सिलाई लगा लिया अब देखे जहां पे round shape दिया था यह देखिए आपको सिलाई दिख रही होगी इसके side में जो extra कपड़ा है इसे हमें cut कर लेना है यह जो round shape है इसके side से इसी shape में हम कपड़े को cut कर लेंगे तो यह देखे जैसे इस side cut किया है वैसे ही हम ओपर side में कर लेंगे तो यहाँ भी ऐसे cut कर लेंगे तो देखे कुछ इस तरीके की पट्टी आ गई है मेरे पास और ये पट्टी जितनी लंबी होगी न ये उतना ही खुब सुरत बनेगा अब लेना है हमें निडिल तो ये मशीन वाली सुई है आप सेफटी पिन का भी यूज़ कर सकते हैं आप फुट को हम नीचे की तरफ पुष करेंगे पुष करने के बाद नीचे आपको इस पेज दिखागा चोटा सा होल दिखेगा यहीं पे हम निडिल को फसा लेंगे ये देखे निडिल हमारी फर्स चुकी है अब ये निकलेगी नहीं इसके बाद इसी पट्टी पे जो एक्स्ट्रा मार्जन छोड़के मैंने सिलाई लगाई थी ना बस इसी मार्जन पे ही इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे तो देखे रिंकल्स वाला पैटर्न बन जाएगा ये देखे तो जितना लंबा होगा नहीं उतना ही खुपसरत बनेगा तो इसे मैं दिखाती हूँ छोटे से कपड़े के एक पीस पे आप किसी भी ड्रेस पे कर सकते हैं कुर्ती पे बच्चों की ड्रेस पे या बैक बनाते है तो फ्रंट सेड में इस फ्लावर को बना सकते हैं देखे इस तरीके से इसका पैटर्न आ जाएगा बहुत इजी तरीका रहता है और बहुत देखने में कुपसरत लगता है तो बस जहाँ भी आपको फ्लावर को सेट करना है ऐसे बना लीजे इसके बाद बस आपको सिंपल स लगाते जाना है तो देखे निडिल को मैंने फुट से निकाल लिया है अब जैसे सिलाई करते हैं सिंपल बस वैसे ही सिलते जाईए तो जो मार्जन है ना उसको आप एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करा दीजेगा ताकि मार्जन जो है रफ साइट वो एक दूसरे से दबती चली जाए सिलाई के अंदर ये देखे इस तरीके से और जो उपर वाली रफ साइट आएगी वहाँ पे हम कोई बीट है कोई पर्ल है या कोई शोपीस वाले बटन्स है वो आप लगा सकते है तो राउंड में ही हमें ऐसे सिलाई लगा लेना है तो देखे इस तरीके के जो होते हैं वो अक्सर बच्चों के ड्रेस में या हेर बेंट बगरा में होता है देखने में बहुत खुब सुरुत लगता है तो आप कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हैं बना के ये बहुत सिंपल तरीका है इसको बनाने का और बहुत जल्दी बनके यह रेडी हो जाता है बस लिएच में आप कोई शोपीस वाली बटन्स हैं, कोई भी आपके पास बीट्स रखे हैं, पर्ल रखे हैं, आप उसको यहां पे स्टिच कर सकते हूं, इस्टिच कर लीजे या फिर फैब्री ग्लू से पेस्ट कर लीजे, तो यह था मेरा फर्स्ट आइडिया, सेकेंड आइड सिंगल फोल्ड किया है, डबल फोल्ड नहीं किया है, बस चारो तरफ से हमें सिलाई लगाते जाना है, और इसको पैक कर लेना है, चारो तरफ से, तो देखें, चारो तरफ से सिलाई लगाते हैं, मैंने इसको सिंगल फोल्ड कर लिया है, देखें, उपर की तरफ रफ थाना मेरा सिंगल फोल्ड वाला उसी के उपर हमें मशीन चलानी है अब ही हम डबल सिलाई चला लेंगे तो रफ मार्जन जो है अंदर के तरफ दब जाएगा ये देखें ये जो निकला है तिर्चा ना कॉर्णर बने हुए इसको ऐसे ही रहने दीजे इसके बाद आप सिलाई लगा लीजे दूसरे कॉर्णर पे आ जाएंगे तो अपना जो स्क्वेर वाला पैटन है इसको ध्यान में रखेगा किरारे बाकि जो बढ़ रहा है साइड में उसे इग्नोर करिए अभी बस फिर हम आगे बढ़ जाएंगे और जो तिर्ची कपड़े की प्लिट्स जैसी निकली हुए है ना कोने शेप में इसको निकले रहने दीजे आगे बढ़ जाएंगे तो लेस मेरे पास कम है अगर होती तो पूरा इसी तरीके से हम कवर कर लेते इसको ठीक अब क्या करना है कॉर्णर कैसे फिनिशिंग से बनेगा ध्यान दीजेगा ये जो कोना हमारा निकला हुआ है ना लेस का कि देखें बीच में होल दिख रहा है इसी से पलट लीजे इसको ये माने पलट लिया पलटने के बाद देखें जो एक्स्ट्रा कपड़ा पलटा हुआ है उसे रहने दीजे आप ऊपर की तरफ ऐसे बठाते हुए हम एक टॉप स्टिच लगा लेंगे तो तिरशी प्रेट्स पंग जाएगी ये देखें इस तरीके से हो गया बहुती फिनिशिंग आ गई और जो कॉर्णर में कपड़ा निकला हुआ है उसे हम कट कर देखें कितनी फिनिशिंग हो गई है बैक साइड भी और फ्रंट साइड भी सेम तरीके से हम दूसरे कॉर्णर पे जो कपड़ा है न इस तरीके से लेज निकली हुई है इसे भी हम सेट कर लेंगे जो छोटा सा होल दिख रहा है वहीं से आप पीछी की तरफ पूश कर देखें कित्ती फिनिशिंग से हमारी लेज़ाय हो गयी है तो कहीं बौडर बनाना है कहीं कुर्टी वगरा मां लगाना है तो आप इस तरीके से बहुत इस तरीके से लगा सकते चलिये चलते हैं आपने next idea की तरफ तो next idea में यहाँ पर देखें छुटा सा मैंने point बनाया है हम इस flower को बनाएंगे, बहुत सिंपल तरीका, मैंने four circle कट कर लिये हैं, तो इसी तरीके से आप bangle से बड़े साइज का बनाया है, मैंने थोड़ा सा, तो इस तरीके से कोई भी round object लेके आप कट कर लिजे, 3.5 इंज का diameter है इसका, आप देखें क्या करना है, पहले कोई भी एक circle ले लिजे, इसे हम fold कर लेंगे, बिल्कुल half से fold कर लेना है, यह मैंने fold कर लिया, fold करने के बाद जो यह मैंने point बनाया है इसके उपर ऐसे रख लेंगे, देखें बिल्कुल center में रख लेंगे, इस तरीके से, दूसरा circle लेंगे, इसे भी ऐसे रख लेंगे, दोनों की जो folded side है, वो जहां मैंने point लगाया था नीचे न, वहाँ पे है, मतलब अंदर की side पे, और जो open side है, वो बाहर के side में है, ठीक, बस ऐसे set करते हम बिल्कुल बीच में इसके सिलाई लगा लेंगे, देखिए, इस तरीके से रखा हुआ है, अब बिल्कुल बीच ओ बीच हम इसके सिलाई लगाएंगे, यह मैंने सिलाई लगा ली, अब बाकी के दो circle बचे हैं भी मेरे पास, ठीक, तो जो circle मेरे पास बचे हुए हैं, उसको भी ऐसे fold करेंगे, इन दोनों को नीचे की तरफ कर लेंगे, अब उपर half circle को set करेंगे, अंदर की तरफ, यह देखिए, इसको ऐसे कर लेंगे, और इस circle को अंदर की तरफ set कर लेंगे, अब इन दोनों को उपर की तरफ overlap करा देंगे, ऐसे, तो अच्छे से set कर लेंगे, यह मैंने set कर लिया, नीचे की तरफ कर लिया है, अब ध्यान दीजेगा, एक circle बचा है अभी, वो हम नीचे की तरफ, ऐसे fold कर लेंगे, मैंने fold कर लिया, fold करने के बाद नीचे की तरफ इसको set कर लेंगे, और इन दोनों को उपर की तरफ overlap करा देंगे, बस, अब सिलाई लगा लीजेश पे, यह देखिए, इस तरीके से, य जाएगा, यह देखिए, अब इसको हम ऐसे करेंगे, इस तरीके से, यह देखिए, अलग-अलग है सब, तो इस तरीके से करने के बाद, अब यहाँ पे हम लगा लेंगे pin, ताकि यह mix-up ना हो जाए, तो इस तरीके से पहले pin लगा के set कर लीजेगा, यह देखिए, इन दोन तो यहाँ पे देखिए, pin से मैंने set कर लिया है, अब इसके बीचों बीच हम सिलाई लगाएंगे, ताकि इसी pattern में set हो जाए, ताकि pin निकालने के बाद भी यह ऐसे ही बना रहे, तो round में ही हम इसमें सिलाई लगा लेंगे, तो अब यह सिलाई थोड़े से pass में लगाना है, आप चाहें तो थोड़े से दूर side पे भी लगा सकते हैं, यह मैंने सिलाई लगा ली, सिलाई लगाने के बाद हम pin से निकाल लेंगे, और देखें यह हमारा खुबसूरा सा flower बन जाएगा, तो कोई भी dress वगरा में, या कहीं bag वगरा बनाते ना, तो उसके front side में भी आप ल लगा सकते हैं, तो देखें कितना कुफरत लगता है और बहुत जल्दी बनके यह ready हो जाता है, जैसे ready made frock बगरा खरीते हैं बच्चों की ना, उसमें ऐसे ही एकसर बने होते हैं, चलते हैं अपने next idea की तरह, देखें इस तरीके की zip लगानी होती, कई कबार हम अपनी dress में बच्चों की dress में लगाते हैं, तो बच्चों के जितने भी fancy dress आते हैं उसमें इस तरीके से ही overlap होते हुए, हम blanket बनी हुई zip देखते हैं, बहुत ही finishing के साथ लगी होती है, तो इसको लगाने का मैं simple तरीका बताती हूँ, आपको बहुत पसंद आएगा, देखें इस तरीके स फोल्ड करना है, तो मैंना यहाँ कप्ड़े चोटे चोटे piece यानि sample पर बता रही हूँ, ताकि बस आपको उसका तरीका पता जल जाए, तो यह उपर की तरफ कपड़ा छोड़ दिया है, मैंने और नीचे की तरफ छोड़ दिया है, एक बार फिर से बता देती हूँ, देख तो यह देखे, मैंने सिलाई लगा ली, सिलाई लगाने के बाद ध्यान दीजेगा, यह देखे, यह मैंने सिलाई लगाई है, यहाँ पे दो stopper लगे होते हैं, steel वाले, इसका ध्यान रखेगा, इसके नीचे एक mark लगाना है, और एक mark हम उपर की तरफ लगा लेंगे, तो य निशान मैंने सिर्फ समझाने के लिए लगाया है, देखे, जो stopper लगे होते हैं, steel वाले, जो dress में लगती है, इसको ध्यान में रखते हुए निशान लगाया है, उपर वाले stopper में उपर की तरफ और नीचे वाले stopper में नीचे की तरफ, दूसरे वाले कप्रे को इस तरीके से double fold करना है, double fold करते हैं, जहां पर पहले मैंने सिलाई लगाई थी ना, उसके उपर रखना है, जिप के मतलब दूसरे वाले side पे नहीं रखना है, पहले वाले side पे ही रखना है, तो इस तरीके से रख लिया मैंने, और देखिए उपर मैंने जो निशान लगाया था ना, इ वो ध्यान दीजिएगा नहीं तो नीडिल आपकी तूट जाएगी ऐसे स्टिच करेंगे इसके बाद जो जिप की दूसरी साइड थी उस पर आजाएंगे उस वाली पट्टी पे इसको हमें छोड़ देना है इस तरीके से बिलकुल सीधी सिलाई हम दूसरे साइड लगा लेंगे जिप के उपर ऐसे आप टच करेंगे फिंगर से तो आपको अंताजार लग जाएगा आपकी जिप कहां तक है ये देखे आपको इस टील वाला स्टॉपर दिख रहा है ना तो बस इतना ही इजी तरीका था इसको लगाने का कोई जंजट नहीं है बच्चों की ड्रेस बना रहा है या खुद के लिए बना रहा है कोई ड्रेस तो आप इस तरीके से जिप लगा सकते हैं तो जिप भी विजिबल नहीं रहती है अंदर की तरफ है पॉकेट में भी लगा सकते हैं और यह जैसे प्लैंकेट बनता है बिलकुल उसी तरीके हो जाती है यह देखे तो इतना इजी तरीका है मैंने दो डिफरेंट कलर के कपड़े लिए है डिफरेंट कलर की जिप लिए ताके अच्छे से आपको विजिबल रहे अच्छे से दिखाई देगा तो अच्छे से समझ में भी आएगा तो यह बहुत ही आसान तरीका है जिप को लगाने का आपको यह वाला आइडिया भी पसंद आया होगा आप चलते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ बिना कटिंग और बिना सिलाई मशीन अगर आपके पास भी इस तरीके कि स्लिफ के पैटन की कोई भी ड्रेस है तो इसे आप खुझ से रिपेयर कर सकते हो और वो भी सिर्फ पास मिनट में ना ही आपको टेलर के पास चक्कर लगाना पड़ेगा और ना ही आपके पैसे बरबादोगे देखिए समय किसी के पास नहीं आज की टाय में बहुत कीमती है और आप इस पेशली समय निकाल कर जाते हो बार-बार और आपका काम भी नहीं होता है और कई बार होता भी है तो वो मन के लायक नहीं होता तो इस तरीके से आप खुद अपनी स्लीव को रिपेयर कर सकते हो देखिए करना क्या है इस तरीके का पैटरन है जो कोल्ड शोलर वाले होते है यह हमारा आगे जो cutter वाला part देख रहे हैं आप यह उठा उठा सा लग रहा है sleeves जो बनी है यह हाथ पे उठा उठा सा बिल्कुल helmet जैसा लग रहा है जिसका look बिल्कुल अच्छा नहीं आ रहा finger की help से आप देख लीजे या फिर पहन के देख लीजे मैंने अंताजे से बता दिया आपको इसको पीछे की तरफ पुष करना है इस तरीके से पुष करिये देखे कहां तक कि यह हमारा जो armhole वाला हिस्सा है इसमें set back जा रहा है बिल्कुल wrinkle नहीं आना चाहिए बहुत finishing से करना है आमेई का ताकि बिल्कुल पता ना चले कि यह अंदर की तरफ फोल्ड है तो बहुत ध्यान से देखिएगा इसे क्या करना है सिर्फ पीछे की तरफ हलका सा पुष कर दीजे देखे स्लीव है तो यह किसी भी dress में हो सकती हो सकता है पीछे की तरफ मैंने पूछ कर लिया है अब जैसे हम तुर्पाई करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से धागा आपको बिल्कुल मैचिंग का लेना है बिल्कुल 19-20 ना हो क्योंकि पता चलेगा या फिर बहुत embroidery होती तो भी यह हाइड हो जाता है देखिए इस blouse में बहुत सारा मतलब work किया हुआ है तो यह वैसे भी हाइड हो जा रहा बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आपने cutting करके बनाया है या बिना cutting करके बनाया है और future में अगर आपका शरीर जो है बढ़ता है या फिर थोड़ा सा healthy होता है तो भी आप फिर से इसको खोल सकते हो और फिर से इसको size को मतलब बढ़ा सकते हो तो यह अपनी according भी अपकम ज़्यादा कर सकतो है इसलिव ऐसे भी किसी dress को repair करने से पहले सोचना चाहिए कि हमें cutting करे बगार ही वो complete हो जाया काम हमारा ऐसा करना चाहिए तो देखें यहाँ पर बिना cutting वाला ही काम हुआ है हिसाब किताब बिना cutting वाला की cutting भी नहीं हुआ और हमारा जो sleeve है यह भी repair हो चुका है तो इस तरीके से देखें यहाँ पर knot लगा लेंगे तो simple आपको तुरपाई करने बस trick यह है कि आपको अंदर की तरफ fold कर देना है देखें बिलुकुल भी पता नहीं चल रहा है कि cutting करके बनाया है अब आप cutting करते तो बहुत ताम जहाम रहता है आप sleeve को खोलते निकालते फ simple हमें पीछे की तरफ पूछ कर लेना है और तुरपाई करना है तुरपाई बिल्कुल छोटे छोटे ठाके से करिएगा बिल्कुल भी धागा हमारा दिखाई ना दे बहुत ही finishing के साथ और यकिन मानिए इस trick से बनाने के बाद आप पता ही नहीं पाऊगे कि मैंने cutting करके sleeves को बनाया है कि नहीं बिल्कुल पता नहीं चलता और आपके sleeves भी repair हो जाती है तो इस तरीके से सिर्फ तुरपाई कर लेना है हमें देखे इसे भी तुरपाई करके मैंने complete कर लिया है और बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है कि इसे बिना cutting करके fitting वाली मैंने sleeve बना दिये नहीं बिल्कुल पता नहीं चलेगा और आपके sleeve भी बन जाएगी सिर्फ 5 मिनट लगते देखे ये वाली sleeves fitting वाली लग रही है पीछे की तरफ इस पे plates पढ़ रहा है ये अंदर की तरफ चला जाएगा इससे कुछ नहीं होता इस तरीके से बिना cutting आप 5 मिनट में repair कर सकते हो वहीं दोनों sleeve को मैंने complete कर लिया है बिना किसी जंजट बिना किसी महना सिर्फ 5 मिनट में तो ये idea बहुत simple सा है trick बहुत simple सी है video बहुत चोटा सा है पर बहुत काम का है इस idea को जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करिएगा ताकि सब की help हो सके जादा होती है मतलब घेरा बहुत इजी तरीके से तो market में tailor के पास जाके चक्करनी लगाना पड़ेगा और घर में ही आप इसको repair कर सकते हैं कैसे आपको सबसे पहले इसकी डोरी को निकाल लेना है डोरी निकालने के बाद जो नेफा है हमारा वहां से आपको थोड़ा सा खोलना होगा पर अभी आप इसको उ इसके according आप कट कर सकते हो मैंने कट कर लिया कट करने के बाद देखे जो नेफा वाला पार्ट होता है वहां से हमको सिलाई को खोल लेना है तो इतना सिलाई खोलना है आपको 2 इंच के करीब खोल दीजे क्योंकि वहां पे हमारे सिलाई लगनी है तो देखे इस तरीके से सिल कर देखे आपको सिलाई लगानी है नीचे से ऊपर तक और जो नीचे हमारा बॉर्डर बना हुआ है उसको अभी खोलने के महनत मत करिएगा ये देखिए इस तरीके से तो मशीन पर बताती हूं आपको सिंपल आपको सिलाई लगानी है नीचे से जहां घेरा वाला पार्ट ह होता है वहां से आप सिलाई लगाते जाइए और उपर आ चुके हैं जहां नेफा वाला पार्ट मैंने खोला था दो इंच तक उसको बराबर करके ऐसी स्टिच कर लीजे ये हमारा स्टिच हो चुका है अब देखे क्या करना है जो उपर नेफा वाला पार्ट खोला था ना अब इसको अंदर के तरफ फोल्ड कर लीजे पूरे पर सिलाई लगा लीजे तो ये मैंने सिलाई भी लगा ली अब देखे नीचे की तरफ जो हमारा घिरा था अब यहां से ये उठा उठा है क्योंकि अंदर बुग्रम पड़ा हुआ है आप सिलाई खोनने के मैनत मत करिए सिंपल इसको दोनों तरफ से फोल्ड कर लीजे एक इस तरफ और एक इस तरफ तो ये हमारा फ्लैट हो जाएगा और देखने में भी खराब नहीं लगेगा इस तरीके से अच्छे से इसको पका कर लीजे देखे बिना महनत और बिना जंजट आपका पैटिकोट रेडी हो च तो बहुत ही इसी तरीका है तो देखे डॉरी इंसर्ट करने के बाद फाइनल हमारा पैटिकोट बिल्कुल साइज में आ चुका है बिल्कुल एक शेप में आ चुका है और जब पहले दिखाया था वह बिल्कुल शेप में नहीं था बहुत ही जादा उसकी विर्थ थी तो यह सिंपल साइडिया भी आपको पसंद आया हुगा फ्रॉक लेकर आते हैं मार्केट से तो उसके अंदर स्लीव दिया होता है लगाने के लिए पर बच्चों के जो ड्रेसेज होती हैं उनमें स्लीव ना भी हो तो भी सुन्दर लगता है क्योंकि कपड़े जितने शौट होते उतने ही अच्छे लगते हैं तो सिर्फ इस तरीके से स्टेट पट्टी निकालनी है और देखिए इस तरीके से मैंने सिम्पल हेयर ब्रेंड लिया है लोकल मार्केट में इसली आपको 10 रुपीज में मिल जाएगा इस तरीके से आपको इस ट्रिप्स को लपेट दे जाना है सिर्फ इस तरीके से लपेटते जाएए, हलका से एक दूसरे के उपर ओवरलैब कराते हुए तो इसी तरीके से पूरा end तक हमें कर लेना है यह देखे, यहां से यहां तक हमें पूरा लपेटते जाना है लास्ट में आ चुके हैं, अब यहां पर आपके पास फैबरी ग्लू हो तो आप उससे पेस्ट कर लीजे या फिर सेम थ्रेड लेकर भी आप टक कर सकते हो तो इस तरीके से करने के बाद मैं यहां पर लगा ली हूँ प्लोथ पिन ताकि यह अच्छे से ड्राय हो सके और हटेना वहां से या फिर सेम मैचिंग के धागे से पिया चुटे-चुटे टक लगा सकते हो तो यह मेरा उपर की तरफ आ रहा है पर मैं बहुत सफाई से कर रही हूँ दिखाई नहीं देगा आप चाहना तो अंदर की तरफ लपेट देना मेरे पास इतनी ही कपड़े का जो पीस था इतना ही था अब उपर से जो राउंड वाला पीस बज गया है इससे हम बनाएंगे ब्यूटिफुल सा फ्लार आप फ्लार बना सकते हो बो बना सकते हो यह आपकी मर्जी है तो मेरे पास जितना कपड़ा है मैं उसमें ही सारी चीज़े बना कर त्यार कर लूँगी इस तरीके से हमें लपेटते जाना है गी देखिए इस तरीके से तो हमारा ब्यूटिफुल सा रोज बन जाएगा अब इसे अच्छे से हम पका कर लेंगे तो यहाँ पर मैं फैब्रिक ग्लू का यूज नहीं कर रही हूँ तो सुई धागे से अच्छे से पका कर लेंगे ताकि सारी लेयर एक के उपर एक अच्छे से फिक्स हो जाए तो यहाँ पर हमारा रोज कंप्लीट हो चुका है यह देखे कितना सुन्दर लग रहा है तो यही फ्लार आप बच्छों की किसी ड्रेस के लिए भी बना सकते हैं देखे इसको साइड में मैं फिक्स कर दूँगी तो फ्रेब्रिक लुक की हेल्प से ही यहाँ पेस्ट कर लेंगे अब इसे छोड़ दीजे ओवर नाइट ड्राय होने के लिए तो यहाँ पर मैं क्लोध पिन लगा रही हूँ ताकि यह हटेना यहाँ से देखे हमारा ब्यूटिफुल सा यह हेर बेंड तयार हो चुका है तो फ्रॉग की मैचिंग का ही है तो बच्चों की ड्रेसे से मैचिंग का आप हेर बेंड बना सकते हैं जलते हैं अपने नेक्स्ट आइडिये की तरफ तो नेक्स्ट आइडिये में मैंने इस तरीके से वूलेन में एकसी लिया है जो नाइटी होती है कॉटन की नाइटी गर्गों में पहनी जाती है पर ये वूलेन वाली है ठीक तो इसको हम कैसे बिना सिलाई मशीन चलाए और बिना किसी जंजट के थोड़ा सा स्टैलिश और फिटिंग बना सकते हैं तो इसको देखते हैं क्या करना है तो ये काफी लंबी थी तो लंबाई के मैंने पहले लेंद को कम किया तो सिर्फ मैंने बॉर्डर को कट किया तो यहां से सकते पहले हम बॉर्डर को कट कर लेंगे यह मैंने बॉर्डर को कट कर लिया है ऊपर से जहां पे निशान आता है ना पेट वाला हिस्सा कमर वाला हिस्सा बोल सकते हैं 14 इंच पर मैंने इसके बाद जो घेरे से मैंने निकाला था बॉर्डर वाला हिसा ना इसकी सिलाई खोल लेंगे हम तो मेरे पास दो पट्टी आ जाएगी एक फ्रंट साइड वाली और एक बैक साइड वाली ठीक यहां से ओपन कर लेंगे तो दो पट्टी आ चुकी है मेरे पास देखे इस तर का सा यहां पर round shape देते हैं जैसे हम किसी dress की belt बनाते हैं टाइल करने के लिए पीछे से बिल्कुल उसी तरीके से ऐसे ही हमें machine चलाना है दोनों पे देखे इस तरीके से round shape दे दिया है मैंने और दोनों पर ही machine चला लेंगे अब इन दोनों को हम सीधा कर लेंगे पलट के यह देखिए, दो बेल्ट आ चुकी है मेरे पास, मैंने छोटे-छोटे दो लूप्स बना लिए हैं, साइट के ही कपड़े से, अब क्या करना है, जो इस पेस मैंने यहाँ पे खोला था ना, यह देखिए हमारे लूप यहाँ पे अटैच होंगे, इस तरीके से, तो अभी मैं करना है, और फोल्डेट साइट हमारी अंदर की तरफ रहेगी, रफ साइट बाहर की तरफ रहेगी, और सिलाई करते हुए हम इसको अच्छे से पका कर लेंगे, दूसरे साइट भी सेम तरीका रखेंगे, लूप को अंदर कर लेंगे folded side और जो rough side है बाहर की तरफ रहेगा और सिलाई करके अच्छे से पका कर लेंगे नीचे गेरे को मैंने cut किया था तो उसे भी double fold कर लिया है और double fold करके इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे, तो देखिये maxi हमारी complete हो गई है, तो वैसे maxi तो comfortable के लिए पहना जाता है, रात में ज़्यादा तर पहना जाता है, तो देखिये अगर आपको थोड़ी सी fitting चाहिए है तो आप बिना fitting का निशान लगाए इस तरीके से थोड़ा सा smartly काम कर सकते हैं यहाँ पे knot लगा लिजे अगर आपको fitting नहीं चाहिए, तो आप belt को हटा लिजे, इसलिए मैंने इसको permanent के लिए stitch नहीं किया है, आपको belt लगाना है, तो knot लगा लिजे यहाँ पे और नहीं लगाना है, तो आप इसको हटा सकते हैं अगर आप permanent stitch कर लेते हो, तो अगर आपको कभी loose करना होता है, तो loose नहीं कर पाओगे, पर इस वाले hacks से आपको loose करना है, तो loose पहन सकते हो, थोड़ा सा tight करना है fitting के लिए, तो उसके लिए भी पहन सकते हो तो यह दोनों ही condition में work करेगा बहुत stylish दिखता है, और बनाने में बहुत easy है, और अगर आप pregnant women हैं, जब भी आपको यह help करेगा I hope, आज के यह simple से ideas आपको पसंद आए होंगे वीडियो किसी भी reason से पसंद आ जाए तो please, वीडियो को like share कर दीजेगा और अगर मेरे channel पर आ चुके हैं तो please subscribe कर लीजेगा जल्दी मिलते हैं एक और useful वीडियो के साथ Thank you